Khushdil Shah T twenty cricket में तेज़ तरीन सेंचुरी बनाने वाले पहले पाकिस्तानी क्रिकेटर बन गए। किस किस पाकिस्तानी खिलाड़ी ने कब और कहां तेज़ तरीन T20 century बनाई, जानने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। 25 साल middle order batsman Khushdil Shah ने 35 गेंदों पर बर्क रफ्तार सेंचुरी बनाकर national t20 cup में सदर्न पंजाब को इवेंट में पहली कामयाबी दिला दी। बाएं हाथ के बैट्समैन ने नौ छक्कों और आठ चौकों पर मुश्तमिल धुआंधार इनिंग्स खेलकर मैच का पांसा ही पलट दिया। ये national t20 cup और पाकिस्तान के मैदानों में बनाई गई T20 cricket की तेज़ तरीन सेंचुरी है। T20 cricket में तेज़ तरीन सेंचुरी बनाने वालों की फहरिस्त में अब दूसरा नंबर सेल्फी स्टार अहमद शहजाद का है। अहमद शहजाद ने 2012 में बीपीएल में ढाका में 40 गेंदों पर तेज़ तरीन सेंचुरी बनाकर ये रिकॉर्ड बनाया था। अहमद शहजाद के पास ये एजाज़ आठ साल तक रहा। अहमद शहजाद ने छः छक्कों और 12 चौकों की मदद से नाकाबिले शिकस्त 113 रन बनाए थे। T20 cricket में सेंचुरी बनाने वाले तीसरे नंबर पर जिस पाकिस्तानी क्रिकेटर का नाम आता है, वो है बूम बूम शाहिद खान आफरीदी। छक्के चौके लगाने के माहिर शाहिद आफरीदी ने 42 गेंदों पर सेंचुरी बनाई थी। शाहिद आफरीदी ने T20 century county cricket में बनाई थी। 2017 में हैम्पशायर और डर्बीशायर के दरमियान खेले गए मैच में शाहिद आफरीदी ने यह एजाज़ हासिल किया था। ऑलराउंडर शाहिद आफरीदी ने 43 गेंदों पर 10 चौकों और 7 छक्कों की मदद से 101 रन बनाए थे। Off spinner Bilal Asif T twenty cricket में तेज़ तरीन सेंचुरी बनाने वाले चौथे पाकिस्तानी हैं। उन्होंने 2015 में डोमेस्टिक क्रिकेट के दौरान फैसलाबाद में 43 गेंदों पर सेंचुरी बनाई थी। बिलाल आसिफ ने 48 गेंदों पर 10 छक्कों और 8 चौकों की बदौलत 114 रन बनाए थे। नाजरीन T20 cricket में तेज़ तरीन सेंचुरी बनाने वालों की फहरिस्त में सबसे ऊपर T20 cricket के बादशाह क्रिस गेल का नाम है। वेस्टइंडीज़ के जारहाना बल्लेबाज क्रिस गेल ने आईपीएल में 30 गेंदों पर सेंचुरी स्कोर की थी। क्रिस गेल का 2013 में बनने वाला रिकॉर्ड आज तक कोई नहीं तोड़ सका। 2018 में भारतीय खिलाड़ी ऋषभ पंत क्रिस गेल का रिकॉर्ड तोड़ने के करीब थे, लेकिन वो यह एजाज़ हासिल करने में नाकाम रहे। ऋषभ पंत ने दिल्ली में 32 गेंदों पर सेंचुरी बना ली थी, लेकिन बदकिस्मती से वो वेस्टइंडीज़ के अजीम बैट्समैन का ये रिकॉर्ड न तोड़ सके।